जय माता दी दोस्तों, मैं पायल आपके अपने YouTube channel Vrat Tyohar और उपाय में आप सभी का स्वागत करती हूँ। भारत एक ऐसी भूमि है जहाँ प्रत्येक देवी और देवता को बराबर महत्व दिया जाता है। इस समृद्ध विरासत में त्योहार का अपना एक खास स्थान होता है। आज हम इस वीडियो में शीतला सप्तमी के त्योहार की बात करने वाले हैं। होली के आठवें दिन यानी चैत्र महीने की कृष्ण पक्ष की सप्तमी को शीतला सप्तमी मनाई जाती है। शीतला सप्तमी देवी शीतला माता को समर्पित एक महत्वपूर्ण हिंदू त्योहार होता है। शीतला सप्तमी यानी शीतला माता खसरा और चेचक जैसी बीमारियों को दूर करने के लिए जानी जाती है। जैसा कि शीतला शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है ठंडा, जो शीतलता प्रदान करे, यानी शीतला माता अपनी शीतलता से इन रोगों को ठीक करने का संकेत देती है। शीतला सप्तमी के दिन माताओं के द्वारा अपने बच्चों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्रत रखा जाता है। शीतला सप्तमी का यह त्योहार पूरे भारत में विशेष रूप से गांव यानी ग्रामीण क्षेत्रों में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। शीतला सप्तमी के दिन शीतला माता की पूजा की जाती है। एक दिन पहले यानी छठ के दिन खाना बनाया जाता है और अगले दिन शीतला सप्तमी के दिन उस बासी खाने का भोग शीतला माता को लगाया जाता है। शीतला सप्तमी के दिन ना ही गर्म खाना बनाया जाता है और ना ही गर्म खाना खाया जाता है। शीतला माता अपनी तस्वीरों में हाथों में कलश और झाड़ू लिए, गधे की सवारी करती हुई और नीम के पत्तों की माला पहने हुई नजर आती है। प्राचीन कथाओं के अनुसार शीतला माता के इस कलश में 33 करोड़ देवी देवता निवास करते हैं। शीतला सप्तमी को बसोड़ा और बसोंदा के नाम से भी जाना जाता है। जान लीजिए शीतला सप्तमी के दिन क्या आपको करना चाहिए। शीतला सप्तमी के दिन आपको ठंडे पानी से स्नान करना चाहिए। शीतला माता के मंदिर जाकर पूजा अर्चना करनी चाहिए। शीतला सप्तमी के दिन शीतला माता की पूजा के पश्चात शीतला सातम व्रत कथा पढ़ना या सुनना अवश्य चाहिए। इस दिन अपने बच्चों की अच्छी सेहत और अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्रत रखना चाहिए।
आज के इस वीडियो में मैं शीतला माता की कथा सुनाने वाली हूँ। इस कथा को शीतला माता की पूजा के बाद अवश्य ही पढ़ना और सुनना चाहिए। इस कथा को केवल पढ़ने और सुनने मात्र से शीतला माता की कृपा दृष्टि हम पर सदैव बनी रहती है। माता हमसे प्रसन्न होती है। हमारे घर में सुख और समृद्धि पूरे साल रहती है। माता की कृपा हमारे बच्चों पर बनी रहती है। केवल इस कथा को सुनने और पढ़ने से हमें शीतला माता की पूजा का संपूर्ण फल प्राप्त हो जाता है। इस कथा को शीतला सप्तमी और शीतला अष्टमी दोनों ही दिन पूजा के बाद सुना जा सकता है। तो आ चलिए शीतला माता की व्रत कथा को सुनते हैं। एक गांव में ब्राह्मण दंपति रहते थे। दंपति के दो बेटे और दो बहुएं थी। दोनों बहुओं को लंबे समय के बाद दो बेटे हुए थे। एक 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 बेटे को हुआ था और दूसरा दूसरे बेटे को। इतने में शीतला सप्तमी का पर्व आया। घर में पूर्व के अनुसार ठंडा भोजन तैयार किया गया। दोनों बहुओं के मन में विचार आया कि यदि हम ठंडा भोजन लेंगी तो बीमार होंगी और हमारे बेटे अभी छोटे हैं। इस विचार के कारण दोनों बहुओं ने पशुओं के दाने तैयार करने वाले बर्तन में गुपचुप दो बाटी तैयार कर ली। सास और बहू शीतला की पूजा करके आई, शीतला माता की व्रत कथा सुनी। बाद में सास तो शीतला माता के भजन करने के लिए बैठ गई। दोनों बहुएं बच्चे रोने का बहाना बनाकर घर आ गई। दाने के बर्तन से गरम गरम बाटी निकाली, चूरमा तैयार किया और पेट भरकर दोनों ने खा लिया। सास ने घर आने पर बहुओं को भोजन करने के लिए कहा। बहुएं ठंडा भोजन करने का दिखावा करके घर के काम में लग गई। सास ने कहा, बच्चे कब के सोए हुए हैं, उन्हें जगाकर भोजन करा लो। बहुएं जैसे ही अपने बेटों को जगाने गई तो उन्होंने अपने बच्चों को मृत पाया। ऐसा बहुओं की करतूतों के फलस्वरूप शीतला माता के प्रकोप से हुआ था। बहुएं विवश हो गई। सास ने घटना जानी तो बहुओं से झगड़ने लगी। सास बोली कि तुम दोनों ने अपने बेटे की बदौलत शीतला माता की अवहेलना की है, इसलिए अपने घर से निकल जाओ और बेटों को जिंदा स्वस्थ ले लेकर आओ, तभी हमारे घर में प्रवेश करना। अपने मृत बेटों को टोकरे में सुलाकर दोनों बहुएं घर से निकल पड़ी। जाते जाते रास्ते में एक जीर्ण वृक्ष आया। यह वृक्ष खेजड़ी का था। इसके नीचे ओरी और शीतला दोनों बहनें बैठी थी। दोनों के बाल में विपुल प्रमाण में जुएं थी।
वह जुओं से काफ़ी परेशान हो चुकी थी। बहुओं ने थकान का अनुभव किया। दोनों बहुएं ओरी और शीतला के पास आकर बैठ गई। उन दोनों ने शीतला और ओरी के बालों से खूब सारी जूं निकाली। जुओं का नाश होने से ओरी और शीतला ने अपने मस्तक पर शीतलता का अनुभव किया। कहा, तुम दोनों ने हमारे मस्तक को शीतलता प्रदान की है, वैसे ही तुम्हें पेट की शांति मिले। दोनों बहुएं एक साथ बोली कि पेट का दिया हुआ ही लेकर हम मारी मारी भटक रही हैं, परंतु शीतला माता के दर्शन नहीं हुए। शीतला माता ने कहा कि तुम दोनों पापिन हो, दुष्ट हो, दुर्चारिणी हो, तुम्हारा तो मुंह देखने भी योग्य नहीं है। शीतला सप्तमी के दिन ठंडा भोजन करने के बदले तुम दोनों ने गर्म भोजन कर लिया। यह सुनते ही बहुओं ने शीतला माता जी को पहचान लिया। देरानी और जेठानी ने दोनों ने माताओं का वंदन किया। गिड़गिड़ाते हुए कहा कि हम तो भोली भाली है, अनजाने में गरम खा लिया, आपके प्रभाव को हम जानती नहीं थी, आप हम दोनों को क्षमा करें, पुनः ऐसा दुष्ट कृत्य हम कभी नहीं करेंगे। उनके पश्चाताप भरे वचनों को सुनकर दोनों माताएं प्रसन्न हुई। शीतला माता ने मृतक बालकों को जीवित किया। बहुएं बच्चों को लेकर अपने गांव लौट आई। गांव के लोगों ने जाना कि दोनों बहुओं को शीतला माता के साक्षात दर्शन हुए थे। दोनों का धूमधाम से स्वागत करके गांव में प्रवेश कराया। बहुओं ने कहा, हम गांव में शीतला माता का मंदिर का निर्माण करवाएंगी। चैत्र महीने में शीतला सप्तमी के दिन मात्र ठंडा खाना ही खाया जाएगा। शीतला माता ने बहुओं पर ऐसी कृपा दृष्टि करी। श्री शीतला माता हमें सदैव शांति, शीतलता और आरोग्य प्रदान करे। शीतला माता की जय।
Shitla Mata की व्रत कथा। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। और यदि आप और ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर अपने हिंदू धर्म के सभी व्रत और त्योहारों की जानकारी लेकर आती हूँ, व्रत कथाएँ लेकर आती हूँ, जो आप सभी की ज़िंदगी को थोड़ा आसान बनाएंगी। आपको सभी व्रत त्यौहार से जुड़ी जानकारी मेरे इसी चैनल पर प्राप्त होगी। कमेंट में शीतला माता की जय लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।